पुलिस अजिचक अनुराग आर्या ने बताया कि नव बजे रात्री अभियुत मोनु यादो जो मुख्य आरोपी गोल्डी यादो का भाई है जो कंद्रापूर थाना चत के खेरिद दीन पुलिया के पास मुटबड के दवरान ग्रिप्तार कर लिया गया है एक रिपोस्ट सर्पुदी नाजमी कल दिनाल 20 सितंबर को थाना कंद्रापूर अंतरगत ग्राम हरियरपूर में घटित हत्यानी घटना के संबंद में आना कंद्रापूर पर एफायर नंबर 230 बटा 22 जारा 302 तीन सुटेश पांसवा पांसुच्छें चौतिस आईपीसी वे सेवन से एलेक्ट सुशील यादव और गोल्डी मोनु यादव वे दो अन्य अव्युक्तों के वरुद पंजिकरत किया गया था जिसमें आज दिनांग 21 तारिक को रातरी लवग 9 बजे नामजद अव्यूक्त मोनु यादव जो कि मुख्य अव्यूक्त सुसील यादव और गोल्डी का भाई है इसको खेरुदीन पुलिया के पास पुलिस मुट्वेट के दोरां गिर्फतार किया गया है इस दोरां इसके दाहिने पैर में गोली लगी है उप्चार के लिए इसको जिलास्पताल भीजा गया है इसके पास से एक अवैर असला 315 बोर कारतूस और खोका बरामद हुआ है घटना के संबंद में इससे वस्तरित पूच्टाज पुलिस ट्रीम के दोरा की जा रही है इसके साथ साथ आज ही मुख्य अव्यूक सुसील यादव और गोल्डी के ग्राम हरीहर पूच्टित पोकरी की जमीन पर जो अवैर कबजा करके इसमें मकान और बाउंडरी ओल बनाई हुई थी उसके द्वस्तिकरण की कारवाई पुलिस वर राजस ट्रीम की मौजूदगी में संबंद कराई गई है तीन फरार अभ्युक्ति ग्रफ्तारी के लिए चार टीमें लगातार दविश में है थाना कंद्रापूर की टीम के दौरा इस घटना की वेशना की जा रही है इसमें कटोर कारवाई जैंक्स्चर है 14.1 के अंतरगात संपत्ति जप्तिकरण की कारवाई और अन्य जो विधिक कटोर कारवाई है वो इनके विवर स्निशिक की जाएगी